हेलो इस्टूडेंट्स वेलकम तू दा अधित्य क्लासेज दिस डॉक्टर विनीत माथूर एंड इन दिस वीडियो वी आर गोईंग तू डिस्कॉस अबाउट दा इस्ट्रेस एंड ए मॉडल ओफ इस्ट्रेस देट मीन्स की इस्ट्रेस के क्या-क्या सोर्सेज हो सकते हैं औ और उसके आउटकम्स क्या-क्या हो सकते हैं तो जैसे हमने एक ग्रुप में मॉडल देखा था फिर हमने एक कॉन्फिक्ट प्रोसेस का एक मॉडल देखा था ठीक उसी तरीके से इस्ट्रेस का भी एक मॉडल है प्रोसेस है वह हम डिसकस करते हैं तो लेट इस स्टार्ट और उसको मैनेज कैसे करना है तो बहुत ही मतलब बात ओवी की नहीं है बात सलेबस की नहीं है यह चैप्टर आप मान लीजिए कि बात हमारे और आपकी लाइफ की है कि स्ट्रेस एंग्जाइटी डिप्रेशन और इन सब चीजों से जो है वह रूटीन डेज में हम सब का कभी ना कभी सामना होता ही है वह कुछ भी हो सकता है कि कि लॉकदाउन के बाद में कोविड लॉकडाउन के बाद में एकोनोमिक कंडिशन्स जो है वो कंट्री की इंडिविज्वल की सबकी जो फाइनेंशियल पोजिशन्स है उन पे कोई ना कोई इंपेक्ट आया है या फिर आप मान लीजिये कि कुछ समय तक हम लोगों का घर से निकलना भी बंद हो गया था तो वो भी काफी स्ट्रेसफुल निकला पूरे वर्ड में ओल ओवर दा वर्ड चाहे आप ट्वीटर को ले लीजिये मेटा जो की फेस्बुक है उसको ले लीजिये पेटियम ले लीजिये जो भी वर्ड लेवल पे कंपनीज है माइक्रोसॉफ्ट है उन सब में ले ओफ चल रहा है कब किसकी जॉब चली जा जो प्राइवेट जॉब में है उनको हर समय जॉब सिक्योरिटी को ले के वैसे ही स्ट्रेस रहता है एक कारन है जिससे एंग्जाइटी और इस ट्रेस रहता है बहुत ज्यादा प्रैसर है तो बहुत सारे रीजन हो सकते हैं जब वर्क ओवरलोड होता है और अगर हैं दॉन जॉब में हैं उस केस के अंदर जो है वो वर्क लाइफ बैलेंस करना भी थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है तो इन सब बातों से सम्हाव मुझे लगता है कि आप स्ट्रेस को कुछ समझ पाए होंगे अब अपन कोशिस करते हैं कि अपन स्ट्रेस को डैफिनिशन में डालने की अगर हम कोशिस करें तो स्ट्रेस एक वो सिचुएशन है जहांपे आपको लगता है कि कोई अपर्चुनिटी है आपके सामने लेकिन उस opportunity के साथ ही कुछ constraints या फिर limitations भी है लेकिन जो outcome है वो आपकी demand है आप कोई चीज अचीव करना चारे है और importantly कि उस outcome की importance है आपके लिए तो कुछ words जो इस definition से निकलते हैं उनमें से जो मैं words by word अपन बात करते हैं एक word आ रहा है कि there is some kind of opportunity ठीक है and one word is there is some limitations or constraints somehow there is uncertainty also and the main reason behind stress is कि जो वो outcome है वो आपको needed है वो आपकी demand है and importance of that outcome तो stress सबसे ज़्यादा create तब होता है जब एक तो uncertainty बहुत ज़्यादा हो और एक वो जो outcome है जिसके लिए आप कोशिस कर रहे हैं जिसके लिए आपको लग रहा है कि opportunities हैं उस outcome की जितनी ज़्यादा importance होगी उतना ज़्यादा जो है वो stress के उपर impact आएगा यह मैंने आप से discuss किया यहां पर demand क्या है demand है जो आपकी requirements है जो आपकी need है दूसरा constraints मतलब आपकी limitations जो है वो और एक है आपकी opportunities अब जैसे for example आपकी company में performance appraisal होने वाला है next week या next month आपकी company के अंदर appraisal जो है वो due है pending है तो अब आपको क्या लग रहा है कि somehow performance appraisal आपके लिए एक opportunity है कि अगर आपका annual appraisal अच्छा निकला आपने उसमें अच्छा score किया तो आपकी salary hike हो सकती है और आपका promotion भी हो सकता है लेकिन आप जानते हो कि आपकी जो भी capabilities थी कुछ आपकी market की limitations environment की limitations family की कुछ बाद हैं आपकी life में रही तो आपको ऐसा लगता है कि आपका promotion रुख सकता है प्रिवेंट हो सकता है कि भी आप पूर review आपका निकल गया whereas जो एक third condition है वो यह है कि in case आपका जो performance appraisal है वो खराब चला गया negative mode के अंदर वो खराब चला गया तो उस case के अंदर आप यह मानिए कि आपका number जो है वो lay off में भी लग सकता है आप fire हो सकते हैं company से job जा भी सकती है तो तीनों चीजें है जो एक reason बन सकती है stress को create करने की एक तरफ आपको promotion की opportunity दिखरी है एक तरफ आपको promotion नहीं होने के chances नजर आ रहे हैं और एक तरफ आपको जो है यह भी नजर आ रहा है कि even appraisal खराब गया तो कुछ punishment action टाइप की भी चीज हो सकती है वो चाहे तो lay off हो या फिर जो है वो आप मतलब को demotion या ऐसी कोई चीज हो सकती है झाल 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 झाल